36 गड़ में जब एक बच्चे के शव को परिजिनों को लाने के लिए वाहन और एम्बूलेंस नहीं मिला तो परिजिनों ने पॉल थीन में बच्चे के शव को पैक करके बाइक पर ही घर ले गए आपको बता दे कि 36 गड़ जांजगीर चांपा जीले के बनारी गाउं में सुबह एक बच्चे को साप ने काट लिया इसके बाद परिजिन उसे जीला अस्पताल ले गए लेकिन इलाज के दुरान मासूम की मोथ हो गई इसके बाद परिजिनों के घंटे इंतजार के बावजूत उन्हें शव वहाँ नहीं मिला जिसके बाद परिजिनों ने मासूम बच्चे के शव को चादर और पोल्थिन में पैक करकर बाइक पर ही घर ले गई ताकि समय से उसका अंतिम संसकार हो सके इस मामले में CMHO का कहना है कि सारी व्यवस्थाओं के बावजूत यह परिश्थिती कैसे निर्मित हुई इसकी जाच होगी गोरतलब है कि जिले में आज से लोकडाउन प्रारम हो चुका है इसी बीच सुभे जांजगीर से लगे ग्राम बनारी में दो वर्षिये मासूम शीतल गोपाल को सापने डस लिया जिला अस्पतार लाते तक बच्चे के शरीर में जहर फैल गया और उसी दुरान उसकी मोध हो गई इसके बाद शव को ले जाने के लिए अस्पतार प्रबंदक ने एम्बूलेंस की व्यवस्था नहीं की लोकडाउन की वज़े से निजी वहानों ने भी शव को ले जाने से इनकार कर दिया जिसके बाद परिजनों ने शव को चादर और पॉलथिन में पैक करके उसे घर ले गए इस मामले में मुखिच कित्सा इमन स्वास्ते अधिकारी ने जाज की बात कही है 36 गड़ से समाधाता राजेंदर गाड़े की रिपोर्ट जड़ी चूप की है तो उसकी जाज कराके जाज कराई जाज कराई जाज ऐसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाल अजिए बाज बेले पाने के लिए बाज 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 पर स्कारण करें लाज गराना जोती गारण, जोती गारण जबीडिय बांकित अन्टरप्राइब